तो दोस्तों आज की इस Video में मैं आप लोगों को एक न्यूज़ बता रहा हूँ जिसके बारे में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको पता होगा। दोस्तों प्ले स्टोर से और एप्पल का स्टोर जो है वहाँ से दोनों जगह से BGMI को रिमूव कर दिया गया। देखिए यहाँ पे मैं सर्च मारता हूँ BGMI, तो यहाँ पे नहीं आ रहा है, इसको हटा दिया गया है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से। दोनों जगह से, प्ले स्टोर से और एप्पल स्टोर दोनों जगह से ही BGMI को रिमूव कर दिया गया है। तो ये क्यों किया गया है, ये सारी जानकारी आपको इस Video में मिलने वाली है। तो इस Video को शुरू से लेकर अंत तक देखिए और Video को अच्छा लगे तो Like कीजिएगा और चैनल पर फर्स्ट टाइम चैनल को Subscribe कर दीजिए। चलिए हम आपको एक आर्टिकल के माध्यम से यहाँ से दिखाते हैं। चलिए यहाँ से दिखाते हैं और इसका लिंक भी दे दूंगा, आप लोग आके यहाँ से पढ़ सकते हैं। अगर मैं पूरा बताऊं तो बहुत ही ज़्यादा लंबा Video हो जाएगा, उतना आप लोग देख भी नहीं पाइएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ। भारत में BGMI पर प्रतिबंध, गूगल और एप्पल ने प्ले स्टोर से हटाए ऐप्स। देश में बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया पर बैन लगा दिया गया है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर देख सकते हैं BGMI remove कर दिया गया है। आप लोगों को मैं लाइव दिखाया हूँ, प्ले स्टोर पे नहीं है। लोकप्रिय battle royale game battle ground mobile India BGMI जिसको बोला जाता है, को सरकारी आदेश के बाद एप्पल और गूगल ने अपने स्टोर से हटा दिया है। ठीक है, गूगल ने एक प्रवक्ता में ने T O I tech gadget now को इसकी पुष्टि की है। गूगल ने एक बयान में कहा कि आदेश मिलने पर स्थापित प्रतिक्रियाओं का पालन करते हुए हमने प्रभावित डेवलपर को सूचित किया और यह भारत में प्ले स्टोर पर उपलब्ध ऐप तक पहुंच को अवरुद्ध कर दिया। ठीक है, तो जैसे ही गूगल को इसका नोटिफिकेशन मिला तो ऐप स्टोर को जो उसका पब्लिशर है BGMI को उसको नोटिफिकेशन दिया कि इसको हटा दीजिए, तो हटा दिया है। हालांकि एप्पल ने अभी तक इसकी कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है, लेकिन यह गेम भारत में App Store पर भी उपलब्ध नहीं है, दोनों जगह पे बैन हो गया है। BGMI गे, गेम को हटाने का कारण अभी तक पता नहीं चला है। ठीक है गाइज, कि क्यों किस वजह से इस गेम को हटाया गया है ये बात अभी तक पता नहीं है किसी को। तो चलिए और नीचे देखते हैं क्या है। BGMI को जून 2021 में लॉन्च किया गया था। क्राफ्टन ने जून 2021 में BGMI ब्रांडिंग के तहत खेल को फिर से शुरू किया। यह गेम भारत में बहुत लोकप्रिय है और लॉन्च होने के बाद बाद से गूगल प्ले स्टोर पर देश के शीर्ष 10 गेमिंग ऐप्स में से एक है। ठीक है गाइज, इस महीने की शुरुआत में क्राफ्टन ने घोषणा की BGMI ने भारत में 100 मिलियन पंजीकृत उपयोगकर्ताओं को पार कर लिया गया। ठीक है, क्या यह गेम मेकर के लिए समस्या पैदा कर सकती है, कर रहा था। ठीक है गाइज, तो यहाँ पे देख लेते हैं क्या लिखा हुआ। हाल ही में केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि एक लड़के ने अपनी माँ को पबजी पर मार डाला। <laughs> अजीब अजीब कहानी यहाँ पे। और कानून <laughs> प्रवर्तन एजेंसी हत्या के पीछे का कारण की जांच कर रही है। ठीक है, ये एक मीडिया रिपोर्ट थी कि एक लड़के ने अपनी माँ को उसी पबजी के आधार पर मार डाला जो वह गेम खेल रहा था। यह कारण निर्धारित करने के लिए एल ई ए कानून प्रवर्तन एजेंसी द्वारा जांच का विषय है, लेकिन पबजी गेमिंग ऐप 2020 को मई वाई द्वारा ब्लॉक कर दिया गया था और तब से पबजी गेम भारत में उपलब्ध नहीं है, चंद्रशेखर ने एक लिखित उत्तर में कहा। ठीक है गाइज, और नीचे बहुत से ऐसे आर्टिकल लिखे गए हैं जिसको पढ़ूंगा तो Video काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, उतना आप लोग बोर हो सकते हैं। जिसके लिए मैं इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आके आप पूरा पढ़ सकते हैं और पूरी जानकारी ले सकते हैं कि क्यों और कब ये फिर से लॉन्च होगा या नहीं होगा। तो चलिए गाइज, Video अच्छा लगा हो तो आप लोग एक लाइक कीजिए, चैनल पर फर्स्ट टाइम है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं गाइज नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए बाय।